दोस्तो अलिगर्ड मुस्लिम उनिसिटी ने नया कोर्स की शुरुआत की है यानि निव कोर्स का अगाज गुआ है निव कोर्स का सिलान्याश हुआ है तो ये कोर्स कौन सा है इसमें कौन लोग एडमिशन ले सकते हैं लेजिबिलिटी क्या है फीस क्या है टोटल डिटेल्स इ काफी UG and PG courses में जिसका वीडियो में काफी बना चुका था उसको आप दे सकते हैं distance में and online education में यानि distance आजकल AMU नहीं करवा रही है अभी तक जो वीडियो बन रहा है इसमें online courses का अभी admission के शुरुआत हो चुकी है UG, PG में आप लो admission ले सकते हैं उसके लिए मैं detail वीडियो बना दिया हूँ वीडियो के description में या end screen पे आपको वीडियो मिल जाएगा फिर भी कोई doubt होगा तो एक separate वीडियो फिर भी बन सकता है तो master in public health में ये courses की शुरुआत होई faculty of medicines में 2024 से 25 का यानि जो अभी session चला इसी session में details क्या क्या है दो साल के course है master in public health है इसमें 12 seat है 10 general की है 2 foreign national या NRI के लिए है qualification क्या है कोई भी bachelor degree होना चाहिए चाहे life sciences में हो science में हो social science में हो paramedical में हो nursing में हो BDS में हो MBBS में हो IUS के जो courses है उसमें हो बस 50% math होना चाहिए graduation में जो graduation का mention है इस eligibility में वो लोग इसको apply कर सकते है age limit क्या है 27 साल as on 1st July of this year of admission इस 2024 में एक जुलाई को 27 साल से जादा नहीं होना चाहिए इसमें admission test के दुआरा आपका admission होगा जिसमें 100 नमर के questions पूछे जाएंगे syllabus जो है वो already controller of examinations के website पे डला हुआ है तो आप लोग syllabus वहाँ से ले सकते है तो दोस्तों आपकी काम के हो तो आप वीडियो को देखिएगा और आगे नहीं तो इसको share जरूर कर दीजिएगा जरूरत मन बच्चों के पास ये वीडियो पहुंच जाए अब आगे जो है टेस्ट सेंटर के लिए इन्होंने कहा कि अलिगर्ड मुसलिम यूशिटी में ही होगा यूपी में ही होगा एडमिशन टेस्ट अप्लिकेशन फॉर्म के लिए ऑनलाइन भरे जा रहा है पंदरसो रुप्या फी से फॉर्म हैंडलिंग ऑफिस है ओफिस अप्ट्रोलर अफ एक्जामनिशन लास डेट है 31 ऑगस्ट 2024 के वैसे लेट फी के साथ 7 सेप्टेंबर तक भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं स्टूडेंट जो मास्टर अफ पब्लिक हेल्थ में एडमिट होगा उसको डेवलप्मेंट फी 50,000 पर सेमिस्टर देना होगा एक्शन जो हुआ है वो वाई चैंसलर जी ने लिया है और आगे जो भी रिपोर्ट होगी आपको पब्लिश किया जाएगा कंट्रोलर अफ एक्जामनिशन का साइन है आप देख सकते हैं यह 16 अगस यानि 15 अगस इंडिपेंडेंस मनाने के दूसरे दिन ही इसको पब्लिश किया गया है और आप इसको 19 अगस पे हमारे चैनल पे देख रहे हैं तो ऐसे ही यूसफुल वीडियो मैं बनाता रहता हूँ डिस्टेंस एन ओनलाइन के भी बना चुका हूँ जिसमें UG and PG में online courses में admission हो रहा है बीना test का बीना entrance examinations का direct admission हो जा रहा है direct admission हो रहा है कोई भी criteria इसमें नहीं है बस आपका eligibility होना चाहिए graduation के लिए बारहवी और post graduation के लिए graduation होना चाहिए distance और online में आप admission ले सकते हैं ठीक है अलिगर्ण Muslim University में उसका वीडियो में बना चुका हूँ आप अगर comment करेंगे तो further उसके लिए बना सकता हूँ और जामिया मिले इस्लामिया में भी center and distance online education में admission हो रहा है तो जामिया M.U. में दोनों में distance form निकले हुए हैं आप लोग apply कर सकते हैं दिल्ली University में भी D.U.S.O.L. के form निकले हुए हैं मुंबई University में में निकले हुए हैं तो आप लोग अभी distance and online education वाले active रहे हैं आप लोग admission ले सकते हैं अगर ये काम की वीडियो होता है अपने पास रखे नहीं है तो इसको जाज़ जादा शेयर करें मिलते हैं इसी useful वीडियो में तब तक यूटेक गूड के रफियो सर्फ जाहिन जाएम यू